दोस्तों कैसे हैं आप लोग हाली में Samsung ने अपली J सीरीज में काफी सारे स्मार्टफोन को लांच किया था और उसमें Galaxy J288 भी सामिल है जो की थोड़ा सा expensive है फिर भी बहुत सारे लोग इस फोन को पर्चेस करने के लिए वेट कर रहे है लेकिन क्या ये फोन सच में अच्छा उप्सेन होगा 18,990 रुपे के प्राइस में तो चलिए आज उसी के बारे में जान लेते हैं दोस्तों आज कल लगबग सभी स्मार्टफोन ब्रैंड 10-15,000 के प्राइस में Full HD Plus का डिस्प्ले वाला फोन ला रही है और वा सेमसंग आपको HD Plus का डिस्प्ले दे रहा है लेकिन क्वालिटी वाइस एडिस्प्ले उतना खराब नहीं होगा क्योंकि इसमें सूपर अमनल पैनल का यूज किया गया है और वैसे ही पोसेसर में भी सेमसंग एक लोएन चिपसेट दे रही है जो कि स्नाप डगन 450 OctaCore का होगा दोस्तों आप देखेंगे कि मार्केट में Asus M1 Xiaomi Redmi Note 5 Pro Realme 1 जैसे स्मार्टफोन में एक हाय एन चिपसेट मिलता है और प्रैस भी कम मिलता है सेमसंग को एटलिस्ट स्नाप डगन के 600 सिरीज के पोसेसर देना चाहिए था और फोन कैमरा 16MP का मिलता है जो ये 1.9 अपरचर को सपोर्ट करता है तो अब ये आप पे डिपेंड करेगा कि आपको ये वाला फोन को पर्चेस करना है या फिर नहीं तो अभी के लिए बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंदा है तो वीडियो को सब्सक्राब का लीजेगा